दोस्तों, आज हम methi और amrood की बहुत ही ज़बरदस्त वाली रेसिपी बना करके तैयार करेंगे। ना आपने इससे पहले कभी खाई होगी, ना ही कभी बनाई होगी। आप एक बार बना लेंगे तो हमेशा इसी तरीके से amrood और methi की रेसिपी बना करके तैयार करेंगे। देखो, यहाँ हमने तीन यहाँ पर amrood लिए हैं। यहाँ पर हमने बहुत ज़्यादा पके हुए amrood नहीं लिए हैं, ना ही आपको बहुत ज़्यादा पके हुए amrood लेना है। इस तरीके से थोड़े कच्चे कच्चे से amrood लेना है। और हमने ये कुछ methi ले ली है। amrood को हम सबसे पहले इस तरीके से साइड में रख देंगे और जो हमने methi ली थी, methi को हम कट करेंगे। methi को हमने अभी धोया नहीं है, हम कट करने के बाद ही methi को धोएंगे। हम चाकू की या कैंची की मदद से methi को अच्छे से कट कर लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा बारीक कट करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आपके से कट जाए वैसे ही आप इस methi को इस तरीके से कट करके तैयार कर लेंगे। यकीन मानिए दोस्तों, बहुत ही टेस्टी आज की यह रेसिपी बन करके तैयार होगी। methi तो वैसे ही सर्दियों में बहुत ही हेल्दी होती है और खाने में भी टेस्टी होती है। आपको ज़रूर खाना चाहिए किसी न किसी तरीके से। कभी-कभी यह कड़वी भी लगने लगती है। जब आप इस तरीके से इसकी रेसिपी बनाएंगे तो बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी। देखो, हम इस तरीके से सारी methi को कट करके तैयार कर लेंगे। जितनी क्वांटिटी में आप इस रेसिपी को बनाना चाहते हैं उतनी ही आप methi ले लें। हमने इसमें एक गिलास पानी डाल दिया है। दो तीन बार हम इस तरीके से अच्छे से साफ पानी से धो करके तैयार कर लेंगे। कभी-कभी इसमें बहुत ही ज़्यादा मिट्टी इट्टी या धूल हो जाती है, तो आप इसको अच्छे से धो करके ही इसकी रेसिपी बना करके तैयार करें। काटने से पहले भी आप धो सकते हैं, लेकिन हम काटने के बाद ही धोएंगे। एक बार हमने साफ पानी से अच्छे से धो लिया है और जो इसका पानी था हमने फेंक दिया है। हमने दोबारा से उसी बर्तन में पानी ले लिया है। दोबारा से भी हम अच्छे से इस methi को धो करके तैयार कर लेंगे। देखो, हमने दोबारा से भी methi को धो लिया है और अच्छे से इस तरीके से हाथों से इसका सारा पानी निकाल देंगे और जो इसका पानी है, पानी को हम फेंक देंगे। इसके नीचे बहुत ही छोटे-छोटे से मिट्टी या धूल के कण होते हैं। देखो, हमने सारा पानी methi से निकाल दिया है और methi को साइड में रख दिया है। और जो हमने amrood लिए थे, amrood को भी धो लिया है। दोनों साइड से हम amrood को इस तरीके से कट कर लेंगे। हमें amrood का छिलका नहीं उतारना है। हम amrood को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करेंगे। अब जिस साइज के इस टुकड़ों में कट करना चाहते हैं amrood को, आप उसी तरीके से कट कर सकते हैं। लेकिन जो बीज वाला भाग होता है, यानी कि इसके बीजा होते हैं, हम बीजा को साइड में निकाल करके रख देंगे। हमें बीजा नहीं इसमें डालना है। इस तरीके से देखो, कैंची या चाकू की मदद से आप इस तरीके से लंबाई से amrood को कट कर लें और जो amrood के बीज हैं, बीज को निकाल करके अलग रख लें आप।
इस तरीके से हम सारे amrood को कट करके तैयार कर लेंगे। हमने यहाँ पर तीन amrood लिए हैं। आप amrood कम या ज़्यादा कर सकते हैं और methi की क्वांटिटी भी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। देखो, हमने दोनों चीज़ों को अच्छे से तैयार कर लिया है और हमने इसी के साथ में थोड़ी सी पालक ली है। पालक भी खाने में बहुत ही हेल्दी होती है। आज हम बहुत ही हेल्दी वाली रेसिपी बना करके तैयार करेंगे। पालक और methi को हमने दोनों को मिक्स कर दिया है। यदि आप methi अकेले से बनाना चाहते हैं तो methi अकेले से बना सकते हैं, या फिर आप पालक अकेले से बनाना चाहते हैं तो पालक अकेले से भी बना सकते हैं। हम दोनों चीज़ों से आज यह रेसिपी बना करके तैयार करेंगे। कढ़ाई में हमने छोटी चम्मच से आधी चम्मच सरसों का ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। आप किसी भी ऑयली ऑयल में यह रेसिपी बना करके तैयार कर सकते हैं। जब भी हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका था तो हमने इसमें जो अमरूदों को लंबाई में कट किया था उसको हम इसमें डाल देंगे और लगातार चलाते हुए तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। दोस्तों, हम आपको एक बार याद दिला दें, प्लीज़ यदि आपको हमारी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड में शेयर करें। और जो देखो हमारे amrood थे, amrood तेल में अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम amrood को एक प्लेट में निकाल लेंगे। जब आप इस तरीके से तेल में फ्राई की हुई amrood की रेसिपी बनाएँगे तो बहुत ही सौंधी सौंधी खाने में लगेगी। और हमने इसमें ऑयल बिल्कुल भी नहीं डाला है। और हमने थोड़े से मटर ले लिए थे, मटर को भी हम तेल में फ्राई कर लेंगे। मटर को बिल्कुल धीमी गैस पर ही तेल में फ्राई करने करना है, नहीं तो जो आपके देखो मटर है इस तरीके से कढ़ाई से बाहर निकल जाएँगे, या आप इसको ढककर ही तेल में फ्राई करें। देखो जो हमारे मटर थे, मटर भी तेल में अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इनको भी हम निकाल लेंगे। मटर और amrood को हमने एक प्लेट में साथ में ही निकाल करके रख लिया है। कढ़ाई में हमारा थोड़ा सा ऑयल बचा है, थोड़ा सा ऑयल हम और डाल देंगे। इस रेसिपी में बहुत ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जब ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम साबुत जीरा डाल देंगे। यदि आप इसमें सौंफ साबुत डालना चाहते हैं तो थोड़ी सी सौंफ को भी डाल सकते हैं। एक मीडियम साइज़ की प्याज को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। चार पांच हमने लहसुन की कलियां ली थी, उनको भी छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। और तेज गैस पर हम इनको तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तेज गैस पर ही हम प्याज को अच्छे से भूनेंगे, जिससे जो हमारी प्याज है चारों तरफ से अच्छे से भून करके तैयार हो जाएगी। हमारी प्याज अच्छे से भून चुकी थी, जो हमने methi और पालक को कट करके रखा था उसको भी हम इसमें डाल देंगे और तेज गैस पर इनको भी हम अच्छे से तेल में फ्राई कर लेंगे। तेज गैस पर ही हमें इनको पकाना है, क्योंकि methi भी पानी छोड़ती है और जो हमारी पालक है पालक भी पानी छोड़ती है। एक दो मिनट में ही हमारी तेज गैस पर methi और पालक अच्छे से पक करके तैयार हो चुकी है।
देखो इनका सारा पानी अच्छे से जल चुका है, बिल्कुल सूखी सूखी हमारी methi और पालक हो चुकी है। और जो हमने तेल में फ्राई करके amrood और मटर के दाने रखे थे उनको भी हम इसमें डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी आज की है हमारी methi और amrood की sabji बन करके तैयार होगी। यकीन मानिए दोस्तों, बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगी। इसमें हम सूखे मसाले डाल देंगे। आधी चम्मच हमने धनिया पाउडर डाल दिया है और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। जितना आप तीखा खाते हो उसी तरीके से आप इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दें। थोड़ा सा आप इसमें गरम मसाला डाल दें और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दें और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दें और धीमी गैस पर सूखे मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे। इस तरीके से लगातार चलाते हुए हम मसालों को अच्छे से भून लेंगे। जब हमारे मसालों से अच्छे से खुशबू आने लगेगी तो हम इसमें देखो ये हमारे मसालों से अच्छे से खुशबू आने लगी है। हमने धीमी गैस पर दो तीन मिनट अच्छे से मसालों को भून लिया है। दो तीन मिनट में ही हमारे मसाले अच्छे से भून करके तैयार हो चुके हैं। और जो हमारे amrood थे, amrood भी अच्छे से पक करके तैयार हो चुकी है और हमारे मटर भी अच्छे से पक करके तैयार हो चुके हैं। आप amrood की जगह पर इसमें आलू भी डाल सकते हैं। देखो ये हमारी कितनी अच्छी amrood और methi ki sabji बन करके तैयार हो चुकी है। यकीन मानिए दोस्तों, आप एक बार बनाकर देखें, आप हमेशा इसी तरीके से आलू ना डाल के amrood डालकर ही अपनी इस रेसिपी को बना करके तैयार करेंगे। हमने इसमें टमाटर की प्यूरी नहीं डाली है, थोड़ा सा हम इसमें नींबू का रस डाल देंगे। यदि आप ज़्यादा खट्टा चाहते हैं तो, नहीं तो आप इसी तरीके से सादा सिंपल अपनी sabji बना करके तैयार करेंगे। दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत।